सफलता यूं ही नहीं मिलती, बहुत सा चलना पड़ता है। कदम लड़खड़ाते हैं मेरे दोस्त, लेकिन गिरने से पहले ही संभलना होता है। दर्शकों नमस्कार, डीडी बिहार की खास कार्यक्रम morning live show Bihar Bihan में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की सुबह आपके साथ आपकी होस्ट मैं हूं मुस्कान। दर्शकों, कहते हैं कि सपने साकार करने के लिए कड़ी मेहनत और अपने समय का सही उपयोग करने की ज़रूरत है। और जो लोग अपने समय का सही इस्तेमाल करते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं, वो ज़रूर सफलता पाते हैं और साथ ही वही सफलता के काबिल भी कहलाते हैं। और साथ ही दर्शकों आपको बता दें कि कहते हैं कि असफलता भी सफलता का ही एक हिस्सा है, इसलिए हमें कभी भी अपने असफलताओं से निराश होने की नहीं, बल्कि उन गलतियों से सीखने की ज़रूरत है, उन्हें ठीक करने की ज़रूरत है और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और कहते हैं कि जो अपनी गलतियों से सीखता है और संभलता है और आगे बढ़ता है, वही असल में मुकद्दर का सिकंदर भी कहलाता है। और साथ ही दर्शकों कहते हैं कि सकारात्मक और अच्छे विचार को अपने अंदर समावेश करते हैं, महान विचारकों के विचार को अपने जीवन का वसूल बनाते हैं, तो हम जीवन में काफ़ी आगे बढ़ते हैं और कहते हैं कि हमारे जीवन को एक नई दिशा भी प्रदान करती है। तो इसी के साथ दर्शकों आज के दिन की और आज के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं महान पुरुष महात्मा गांधी द्वारा कहे अनमोल वचन के साथ।
महात्मा गांधी ने कहा था, खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं।
आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उस्ताद विजय गुरदासपुरी। ये एक शायर हैं, ये एक कवि हैं और ये साथ ही साथ एक गायक भी हैं। साथ ही आपको दर्शकों इनकी विशेषता बता दूं कि ये चार भाषाओं में लिखते हैं और साथ ही साथ गाते भी हैं। तो गुरदासपुरी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस हमारे खास कार्यक्रम में। बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन आपका।
जी, मैं दूरदर्शन का हार्दिक आभार प्रकट करता हूँ जो मुझे अपने मॉर्निंग शो में अपने दर्शकों और श्रोताओं से रूबरू होने का सौभाग्य बख्शा है दूरदर्शन ने मुझे।
जी।
बहुत बहुत मेहरबानी।
जी गुरदासपुरी जी कहते हैं कि एक जब हम रचनाओं की बात करते हैं तो कहते हैं कि एक रचनाकार का जो व्यक्तिगत होता है वो परिलक्षित होता है उनके रचनाओं के माध्यम से।
जी।
जी, आप एक कवि भी हैं, गायक भी हैं, आपसे क्यों ना हम कार्यक्रम का आगाज़ करें आपके ही ज़ुबानी किसी गज़ल के साथ।
जी। जी बिल्कुल, एक गज़ल के चंद अशार अपने दर्शकों और श्रोताओं तक पहुंचाता हूं।
जी। बिल्कुल।
मतला अर्ज़ है कि राज मुद्दत से जो सीने में छुपा रखा है, राज मुद्दत से जो सीने में छुपा रखा है, तहलका उसने मेरे दिल में मचा रखा है। राज मुद्दत से। गज़ल का मतले सानी है।
जी।
मतले सानी हम गज़ल के दूसरे मुखड़े को बोलते हैं।
जी।
अर्ज़ किया है कि सामने सब के तो सीने से लगा रखा है, सामने सब के तो सीने से लगा रखा है, और हाथ दुश्मन से भी चुपके से मिला रखा है, हाथ दुश्मन से। अब इस गज़ल का एक शेर अर्ज़ करता हूँ।
जी। बिल्कुल।
जब थोड़ी सी भी तकलीफ़ हमको किसी को भी होती है तो हमें ये लगता है कि दुनिया में और तो सभी सुखी हैं, शायद मेरे से ज़्यादा दुखी आदमी कोई नहीं।
बिल्कुल।
उस पर एक शेर है कि सारे गम मेरी तरफ आते हैं, दौड़े दौड़े, सारे गम मेरी तरफ आते हैं, दौड़े दौड़े, सबको मेरा ही पता किसने बता रखा है, राज मुद्दत से। इसी गज़ल का एक शेर, जिस शेर को जिसमें शायर का नाम होता है उसे मक्ता कहा जाता है, वो पेश करता हूँ कि अब तो शायर भी जो सुनते हैं तो कहते हैं विजय,
जी।
अब तो शायर भी जो सुनते हैं तो कहते हैं विजय, तेरी गज़लों ने ज़माने को हिला रखा है। तेरी गज़लों ने ज़माने को हिला रखा है। राज मुद्दत से
क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही सुंदर। आपकी आवाज़ से पूरा स्टूडियो आज गूंज उठा और साथ ही कितना मतलब आपने सही शब्द, आपने एक लाइन कहा कि राज़ मुद्दतें दिल में छुपा रखा है, अपने ही दुश्मनों से आपने हाथ मिला रखा है।
जी।
क्या बात है, बहुत ही सुंदर।
बिल्कुल।
और साथ जी, और साथ ही गुरदास जी कहते हैं कि हम जिस परिवेश में पलते हैं कहीं न कहीं वहीं से हम निखरते भी हैं।
बहुत शुक्रिया नवाजिश के लिए। जी।
आप अपने परिवेश में अपने बारे में कुछ बताएँ कि आप एक कवि हैं, एक रचनाकार हैं, तो ये जो लेखनी है आपके अंदर कहाँ से आई, उस माहौल के बारे में बताएँ आप कुछ।
जी। जी। एक तो ये है कि मैं पंजाब गुरदासपुर से वाबस्ता हूँ।
जी।
ज़िला गुरदासपुर में मेरा जन्म हुआ और वहीं पे मेरी पढ़ाई जो है वो पूरी हुई अपना गवर्नमेंट कॉलेज गुरदासपुर में, पंजाब में।
जी।
और जहाँ तक शायरी और गायकी के शुरुआत की बात है तो मुझे याद है कि मैं करीब करीब छठे साल में था उस समय उम्र में, जब मेरे को गाने का और लिखने का शुरू में जिस तरह का इंसान एक बच्चा जो जैसे लिख सकता है, तो ये शुरुआत तभी से हुई, बिल्कुल बचपन से। अभी मैं पहली क्लास में वहाँ पे पहली कक्षा में दाखिल ही हुआ था प्राइमरी स्कूल के अंदर।
जी।
ये उस समय की बात है।
जी, जी।
जी।
और साथ ही कहते हैं कि जब किसी रचनाकार को किसी पुरस्कार से नवाज़ा जाता है तो उससे बड़ी इसके लिए किसी भी रचनाकार के लिए कोई इससे बड़ी बात नहीं होती है।
जी। जी।
आपको भी कई पुरस्कारों से नवाज़ा गया है।
जी।
आपसे हम जानना चाहेंगे कि आप उन पुरस्कारों के बारे में हमारे दर्शकों को ज़रूर बताएँ।
जी। वैसे तो अगर मैं अपने पुरस्कारों और सम्मान के बारे में बात करूँ कि कितने अर्जित हुए हैं, कितने अब तक मिले हैं, तो मैं जब बोलूँगा तो दर्शकों को और श्रोताओं को शायद यकीन नहीं होगा कि किसी एक फ़नकार को इतने पुरस्कार भी हासिल होते हैं।
जी।
मुझे अब तक श्रोताओं, दर्शकों और आप सब की दुआओं से 800 से ज़्यादा करीब करीब 870 के करीब मान सम्मान और पुरस्कार जो हैं वो हासिल हो चुके हैं। उनमें मुख्यतः दो चार की मैं बात आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले जिस समय मैं एक विद्यार्थी था, उस समय पंजाब सरकार की तरफ से मुझे पुरस्कृत किया गया था और वो पुरस्कार भी जो है ऐसा नहीं कि किसी ने मेरी कला पे कोई फैसला दिया और मुझे पुरस्कृत कर दिया। वो एक मुकाबला हुआ था पूरे पंजाब में, हर ज़िले में। पहले कुछ कवि गायक जो हैं उनका एक मुकाबला हुआ, तो फिर हर ज़िले से तीन तीन लोग जो हैं, तीन तीन कवि, तीन तीन कलाकार जो उनको चुना गया, जिसमें पहला, दूजा और तीसरा दर्जा यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो लोग आए। उसके बाद में पूरे पंजाब के समस्त ज़िलों से जो कलाकार, जो शायर, जो कवि उसमें पहले दर्जे पे आए, उनको भाषा विभाग पंजाब में पटियाला में बुलाकर फिर एक मुकाबला हुआ। यानी पूरे के पूरे पंजाब के सभी ज़िलों में जो एक नंबर पे कवि रहे, गायक रहे, उनको पटियाला में बुलाकर, दूसरे शब्दों में मैं ये कह सकता हूँ कि एक साहित्यिक दंगल हुआ और उस साहित्यिक दंगल में भगवान की कृपा से और मेरे चाहने वालों की दुआओं से मुझे पहला दर्जा हासिल हुआ। यानी पूरे पंजाब के समस्त कलाकारों और कवियों में से, गायकों में से, शायरों में से मुझे best poet and singer of Punjab का अवार्ड दिया गया। मुझे उस कार्यक्रम में इस अवार्ड से पुरस्कृत किया गया।
जी।
उसके बाद जी फरमाइए।
जी, जी। जी, और जब कहते हैं कि जब हम सम्मानों का ज़िक्र करते हैं तो कहीं न कहीं ये रचनाओं से जुड़े होते हैं और किसी भी रचनाकार के लिए या किसी भी कवि के लिए इससे बड़ी कोई अनुभूति नहीं होती है।
जी।
और साथ ही जब किसी भी कवि के लिए या फिर किसी भी लेखक या रचनाकार को जब सम्मानित किया जाता है तो उनके लिखावटी को सम्मान किया जाता है और कहीं न कहीं ये रचनाकार के लिए एक बहुत बड़ी बात होती है कि उनकी बातें जो हैं वो लोगों तक पहुँच रही हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल जी।
तो इसी के साथ आप कुछ सुनाना चाहेंगे जो आपके दिल के बहुत करीब हो? हालाँकि ये थोड़ा मुश्किल होता है किसी के लिए भी कहना कि किसी भी कवि के लिए कि जो दिल के थोड़ा करीब हो, पर फिर भी कुछ सुनाना चाहेंगे?
जो दिल के करीब हो। बिल्कुल, आपने सही फरमाया। मेरी जो सारी रचनाएँ हैं मुझे बिल्कुल एक बराबर से, एक स्तर में ही वो प्यारी हैं।
जी। बिल्कुल।
जैसे माँ बाप को अपनी हर औलाद जो है प्यारी लगती है, अगर उनको कहा जाए कि आप इनमें से सबसे जो प्यारा बच्चा है वो बताइए, तो मेरे ख्याल में कोई माँ बाप भी इस बात का फ़ैसला नहीं कर सकता, किसी एक बच्चे को नहीं कह सकता कि यही मुझे सबसे प्यारा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी। बिल्कुल। जी।
इसी तरह मेरा मेरी रचनाओं के साथ, मेरी शायरी के साथ, मेरे गीतों के साथ, मेरी गज़लों के साथ इसी तरह का ताल्लुक़ है। तो मैं तो कोशिश करता हूँ कि हर मेरी रचना जो है उसका स्तर ऊँचा हो और वो अच्छी ही अच्छी हो।
बिल्कुल।
इसलिए मैं कोई भी रचना अगर आपको सुना दूँ तो मेरे लिए वो चुनी हुई रचना जैसी ही होगी।
जी।
मैं अर्ज़ करता हूँ, एक गज़ल के चंद अशारा और सुनाता हूँ।
जी, बिल्कुल।
आजकल अक्सर हम पूछते हैं किसी को कि क्या हाल है, हमें लगता है कि दूसरा बहुत सुखी है और <laughs> हम ही दुखी हैं।
बिल्कुल।
उस पर गज़ल का मतलब है कि ये न पूछो कि टूटा हुआ कौन है, ये न पूछो कि टूटा हुआ कौन है, यह न पूछो कि टूटा हुआ कौन है, पूछिए ये कि साबुत बचा कौन है, पूछिए ये कि साबुत बचा कौन है। समाज में जब भी कोई दंगा फसाद या कुछ भी होता है तो हर व्यक्ति हर व्यक्ति उस बात से अपना पल्ला झाड़ लेता है और हर इंसान ये कहता है, वो चाहे हम हों, साधारण व्यक्ति हो, कोई विशेष व्यक्ति हो, कोई नेता हो, कोई भी हो, कि भाई मैं तो इस चीज़ में शामिल नहीं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उसके जवाब में मेरा एक शेर है, यानी जिम्मेवारी कोई नहीं लेता, आखिर कुछ भी होता है तो उसका कोई कारण तो होता है।
बिल्कुल।
उस पर शेर अर्ज है कि प्यार ही के पुजारी हैं जब सब यहाँ, प्यार ही के पुजारी हैं जब सब जहाँ। तो मेरा सवाल है, दे रहा नफरतों को हवा कौन है, दे रहा नफरतों को हवा कौन है। हम सभी एक दूसरे का नुक्स निकालते हैं, अपने आप को अच्छा बताते हैं और सामने वाले को कहते हैं कि दोष तो इसी का है।
बिल्कुल।
उस पे शेर देखें कि एक दूजे पे लांछन लगाते हैं सब, आप भी महसूस करते होंगे यही होता है, सच्चाई यही है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
एक दूजे पे लांछन लगाते हैं सब, दूध का ये बताओ धुला कौन है, दूध का ये बताओ धुला कौन है। इसी गज़ल का मक्ता है कि ऐब औरों में सब
जी।
ढूंढते हैं विजय। ऐब दोष कि ऐब औरों में सब ढूंढते हैं विजय, अपने अंदर मगर झांकता कौन है, अपने अंदर मगर झांकता कौन है, ये न पूछो कि टूटा हुआ कौन है, यह न पूछो कि टूटा हुआ कौन है, पूछिए ये कि साबुत बचा कौन है।
और गुरदासपुरी जी, आपसे मैं जानना चाहूँगी कि किन-किन मुद्दों पे आप खासकर लिखना पसंद करते हैं? खासकर लिखने से पहले क्या कुछ सोचते हैं कि एक लोगों के बीच में एक मैसेज जाना चाहिए या फिर लोग इससे रिलेट कर पाए, मतलब क्या सोच रहती है लिखने से पहले, ये जानना चाहेंगे?
जी बिल्कुल। एक तो आपने ये कहा कि किन किन मुद्दों मुद्दों पे मैं लिखता हूँ।
जी।
जहाँ तक एक कवि की, एक शायर की बात है या किसी भी लेखक, किसी की भी प्रकार के लेखन करने वाले की, तो वो आधारभूत तौर पे अगर देखा जाए तो है तो एक सामाजिक प्राणी वो।
बिल्कुल।
सबसे पहले कोई भी गायक बाद में है, शायर बाद में है, किसी भी तरह का कलाकार बाद में है। और जो सही कोई भी कलाकार होगा, कोई भी कवि होगा, कोई भी शायर होगा, वो जिस माहौल में रहता है, जिस परिप्रेक्ष्य में वो रहता है, उससे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता और प्रभावित हुए बिना रहना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उसकी भी समाज के प्रति कोई ना कोई ज़िम्मेवारी ज़रूर है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ख़ास करके कलाकार लोग जो होते हैं, शायर लोग, कवि लोग, गायक लोग, उसमें आप भी आते हैं, एंकरिंग भी आती है।
बिल्कुल।
हम लोग लोगों की नज़र में जैसे होते हैं ना कि मार्गदर्श दर्शक होते हैं एक, अंग्रेजी में जिसे आप रोल मॉडल कहते हैं आमतौर पे, है ना।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, प्रेरणा, जी।
तो इसलिए कवि को, गायक को, शायर को, किसी भी तरह के कलाकार को इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि वो समाज के प्रति भी उसकी कोई ज़िम्मेवारी है। और जहाँ तक मेरी बात है, जो आपने पूछा कि किन किन मुद्दों पे मैं लिखता हूँ, आपने देख लिया होगा कि मैंने जितने भी अशार आपको अब तक सुनाए हैं वो अलग अलग रंग के हैं, उसमें सामाजिक ज़िम्मेवारियाँ भी हैं।
जी।
जैसे मैंने कहा कि ऐब औरों में सब ढूंढते हैं विजय, अपने अंदर मगर झांकता कौन है।
बिल्कुल।
तो ये एक संदेश देता है ये कि हमें लोगों में ही नुक्स नहीं निकालने चाहिए, पहले अपने अंदर भी झांकें कि हम कहाँ पे खड़े हैं।
बिल्कुल। जी।
इसी तरह अगर समाज में कहीं माहौल ख़राब होता है तो हर आदमी अपना पल्ला झाड़ लेता है कि भाई मैं तो इसमें कहीं हूँ ही नहीं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और किसी को भी पूछिए कि आप नहीं हैं तो वो कहता है जी मैं तो प्यार का ही संदेश देता हूँ। हर व्यक्ति कहता है, हर इंसान कहता है कि मैं तो समाज में प्यार ही बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। तो मैंने उसे एक तंज देकर पूछा है ना, क्योंकि अगर सारे ही प्यार फैलाने वाले हैं आप और हम, तो हम में से ये तो बताओ कि नफ़रत को हवा कौन दे रहा है, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल, क्या बात है।
तो इसी तरह मेरे हिसाब से शायरी जो है या कविता या गीत गज़ल जो भी जो भी रचना है वो ऐसी होनी चाहिए जो सबको ऐसे लगे कि ये मेरी बात है इसमें, और उसमें समाज की बात जो है वो ज़रूर होनी चाहिए।
बिल्कुल।
और विशेषकर जहाँ तक गीत की बात है या अन्य शायरी की कविता की विधाओं की बात है, उसमें एक विचार लेके चला जाता है। जैसे गीत है उसमें हमने एक विचार लिया और आखिर तक वही विचार रखा। लेकिन गज़ल की एक ख़ास बात ये होती है कि इसका हर शेर जो है आज़ाद होता है वो, यानी अगर नौ शेर लिखे हैं एक गज़ल में तो वो नौ के नौ शेर जो हैं वो अलग-अलग उनके विषय हो सकते हैं।
हुँ, हुँ।
जैसे गीत में एक ही विषय रहता है, कविता में एक ही विषय रहता है कि आपने जिस विषय को लिया, जैसे प्रेम रस को चुना तो वो प्रेम की ही बात आखिर तक जाएगी, और आपने जो शब्द शुरू में लिए आखिर तक उन्हीं शब्दों को निभाना है आपको।
बिल्कुल।
लेकिन गज़ल की खसूसियत ये है कि हर शेर में आप अलग विषय को लेके उसे निभा सकते हैं।
जी, और आपने अभी ये जो प्रेरणा की भी बात की थी, तो मैं आपसे भी जानना चाहूँगी कि आपके प्रेरणा स्रोत कौन थे?
जी।
और साथ ही वो कहते हैं ना कि एक डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता है, एक इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बनता है।
जी। जी।
तो आपके अंदर ये इसकी प्रेरणा कहाँ से आई लिखने की? इतना अगर आप लिख रहे हैं तो परिवेश कैसा था? घर माहौल में भी कोई लिखते थे या ऐसा कुछ था?
जी, ऐसे है कि जहाँ तक लेखन की बात है तो घर में कोई लेखक तो लेखक तो नहीं था मेरे, कोई शायर या किसी भी तरह का लेखन करने वाले।
जी। हुँ, हुँ।
और जहाँ तक संगीत की बात है, मेरे माताजी बहुत सुंदर गाते थे, बहुत ही सुंदर, इतना सुंदर कि मैं किसी कलाकार का, अगर फिल्म इंडस्ट्री के किसी कलाकार का नाम लूँ कि फलां फलां कलाकार जो लेडी सिंगर हैं, तो उन जैसे अगर हज़ार सिंगर और हों तो मेरे माताजी की आवाज़ में इतनी रेंज थी, इतनी आवाज़ थी कि बिना माइक के जब वो भजन कीर्तन गांव में गाती थी कहीं भी, तो 400 मीटर की दूरी तक बिना माइक के उनकी आवाज़ जाती थी।
अच्छा। जी।
यानी आज जहाँ वो गा रहे होते थे बिना माइक के, आप वहाँ से अगर माप लें करीब करीब 400 सवा चार सौ मीटर तक उनकी आवाज़ की रेंज बिना माइक के वहाँ आवाज़ पहुँचती थी।
जी।
तो जहाँ तक गाने की बात है तो गाने में तो मेरे भाई बंधु भी जो हैं सबको शौक़ है और सब सुर में गाते हैं, जितने भी हैं, भले ही वो व्यवसायिक गायक या कलाकार नहीं हैं, सब सुर में गाते हैं। और ऐसे ही मान लीजिए दूसरा ये है कि कुछ भगवान की तरफ से जो होता है, कुछ कलाएं इंसान के अंदर निहित होती हैं और जैसे वो इस धरती पे जन्म लेता है तो धीरे-धीरे वो विकसित होती भी जाती हैं और अपनी सोच के मुताबिक वो कलाकार जो है उन्हें विकसित करने की कोशिश भी करता रहता है।
बिल्कुल, और जब हम गीत-संगीत की बात करते हैं तो कहीं न कहीं आज हर वर्ग के लोग गीत-संगीत को सुनना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, चाहे हम बात आज के युवाओं की करें या फिर बुज़ुर्गों की करें, हर वर्ग लोग के लोग सुनते हैं गीत-संगीत को।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
और साथ ही सुनना तो सभी पसंद करते हैं लेकिन लिखना और साथ ही कंपोज़ करना एक बहुत बड़ी चीज़ है, एक बहुत मुश्किल चीज़ है।
जी। जी।
तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपने लिखना कैसे शुरू किया और इससे मतलब कि इतना गहरा नाता आपका कैसे हो गया?
जी। मैं इस बात का श्रेय जो है अपने आप को नहीं, कुदरत को दूँगा कि जो भी किसी भी इंसान में कुछ भी विकसित होता है, पहले वो कुदरत के अंदर होता है।
अच्छा। बिल्कुल।
कुदरत उससे करवाती है, फिर उसके कुछ प्रयत्न होते हैं, कुछ यत्न करता है वो आगे जाने के। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि ये सब कुछ मैंने मेरी कोशिश से ही किया, मेहनत की, कोशिश की, लेकिन कुदरत को इस बात का मैं श्रेय देना चाहता हूँ कि कुदरत ने मेरे को इस तरफ लेके जाना था और मेरे में वही दिलचस्पी, वही रंग अंदर से पैदा होता गया जो ये गाने और जो शायरी का है।
हुँ, हुँ। जी। जी।
और जैसे जैसे उम्र बढ़ती गई, मैं पढ़ाई में आगे जाता गया तो मेरा और दिलचस्पी इसमें बढ़ती गई, क्योंकि हमें कॉलेज लेवल पे, स्कूल लेवल पे दूसरे स्कूलों में जो मुकाबले होते थे ना, साहित्यिक मुकाबले और गायन के मुकाबले, तो उनकी तरफ से एक टीम बना के भेजा जाता था कि जैसे मैं गुरदासपुर गवर्नमेंट कॉलेज में हूँ तो वहाँ से जलंधर से कोई किसी कॉलेज में कोई प्रोग्राम है, यूनिवर्सिटी में प्रोग्राम है, तो हमें एक या दो लोगों को वहाँ से वही मुकाबला, मतलब उस मुकाबले में भाग लेने के लिए भेजा जाता था।
जी। जी, जी, कॉम्पिटिशन। जी, जी। जी।
तो इससे फिर कला और निखरने का भी, निखारने का कला को वक्त मिलता है, दिलचस्पी भी होती है कि मुझे किसी बड़े मंच पे जाके बोलना है तो मैं अच्छे से अच्छा अपना कुछ लेके जाऊँ, तो मेहनत करने को भी मन करता है।
जी। जी।
तो इसी तरह जैसे जैसे किसी कलाकार को कोई उसकी जगह मिलती है, उसके क्षेत्र का कुछ एक स्तर मिलता है, तो उसकी ज़िम्मेवारी और बढ़ती है और दिलचस्पी भी उसकी बढ़ती है और कलाकार पहले से ज़्यादा और मेहनत भी करता है अपने हुनर को निखारने के लिए।
जी, ये चीज़ आपने बिल्कुल सही कही कि जब किसी की मेहनत को नवाज़ा जाता है या सम्मान किया जाता है या उसका एप्रिसिएशन किया जाता है तो मेहनत करने का और भी ज़्यादा मन करता है।
जी। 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 बिल्कुल।
और साथ ही ऐसे तो लोग लिखते तो सभी हैं, लेकिन आप 4 भाषाओं में लिखते हैं। आप पंजाबी में भी लिखते हैं, डोगरी में भी लिखते हैं और हिंदी उर्दू में तो आप लिखते ही हैं।
जी। जी। जी, जी।
तो कुछ सुनाना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
जी, बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल। आपको एक पंजाबी गीत के दो बोल सुनाता हूँ।
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये मेरी एल्बम रिलीज़ हुई थी, एल्बम के ऊपर चाहे आप बाद में बात करें फिर भी बात करूँगा।
जी, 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 जी।
उसमें एक गीत था, उस गीत के दो बोल सुना रहा हूँ आपको।
बिल्कुल।
ਕਿ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹੋਵੇ ਕਿ ਨਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹੋਵੇ ਕਿ ਨਾ, ਪਰ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰੀ ਲੋੜ, ਪਰ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰੀ ਲੋੜ। ਹੋ ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਸੁੰਨਾ ਸੁੰਨਾ ਲੱਗਦਾ ਏ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਮੋੜ। ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, सजना वे सजना। अक्सर लोग उल्हाना देते हैं दूसरे को कि तुमने मुझसे प्यार किया और प्यार तोड़ दिया।
बिल्कुल।
उस पे उस पे गीत का एक बंद है। ਹੋ ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਓਨਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ, ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ। ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਓਨਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ, ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ। ਹੋ ਭੈੜਿਆ ਵੇ ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਬਹਿ ਗਿਓ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੋੜ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ, ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ। जी।
क्या बात है, क्या बात है! बहुत ही सुंदर। आपकी आवाज़ से हमारा पूरा स्टूडियो गूँज उठा और कहीं न कहीं हमारे दर्शक भी देख के काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहे होंगे। साथ ही आप अपने एल्बम के बारे में कुछ बता रहे थे, तो उस बारे में कुछ बताना चाहेंगे?
जी बिल्कुल। एल्बम तो मेरी कई रिलीज़ हुई, लेकिन एक बहुत बड़ी कंपनी ने मेरी एल्बम जो है वो रिलीज़ की थी।
जी।
उस एल्बम में ख़ास बात ये थी कि वो पहली ऐसी एक एल्बम थी कि जिसमें सारे के सारे गीत जो हैं वो एक ही कलाकार ने, यानी मैंने लिखे थे।
जी।
उन गीतों की धुन जो है वो मैंने खुद तैयार की थी, जिनमें से एक गीत अभी मैंने आपको उसके दो बंद सुनाए भी।
जी।
और यही नहीं, यानी गीत लिखे, गीतों की धुनें तैयार की, जो उसका संगीत भी तैयार किया गया, पूरे का पूरा एल्बम का जो संगीत भी, वो भी मेरा अपना तैयार किया हुआ था। यानी एल्बम में जितना भी काम किया हुआ था वो सारे का सारा काम, हर क्षेत्र का काम, चाहे वो लेखन का हो, आवाज़ तो मेरी थी ही थी, शायरी, धुनें, संगीत और गायन, वो सारे सारे का सारा काम जो था वो मेरा अपना निजी किया हुआ था। और उस एल्बम को पंजाबी में कहते हैं हुंगारा मिलना, बहुत ही हुंगारा मिला उसे पंजाब में, पंजाब से बाहर भी, और बहुत से लोगों ने वो गीत आगे गाए भी अपनी आवाज़ में भी मंचों पे जाके, और मुझे इस एल्बम ने बहुत मान सम्मान बख्शा।
जी। जी, जी। जी, जी।
जी।
जी। और साथ ही गुरदासपुरी जी, आप 4 भाषाओं में लिखते हैं।
जी।
कहते हैं कि एक इंसान काम तो सभी करते हैं अपने-अपने क्षेत्र में जिसको जो पसंद होता है, लेकिन उससे अलग उसे बनाता है।
जी।
कुछ अगर आप अलग करते हैं तो लिखते तो सब है, लेकिन आप 4 भाषाओं में लिखते हैं।
जी। बिल्कुल।
आप पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, तो डोगरी में आपने लिखने कैसे अ, शुरू कर दिया आप?
जी। दरअसल बात यह है कि डोगरी भी मेरी अपनी भाषा ही मान लीजिए आप, जैसे पंजाबी है, और डोगरी तो खैर बहुत ही मीठी भाषा है।
जी, जी। जी, जी। जी।
दुनिया की अगर मीठी भाषाओं में उसे चुनना शुरू करें तो शायद डोगरी <laughs> एक नंबर पे आएगी।
हम्म हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि मैं पंजाबी हूँ तो उसको एक नंबर पे रखूँ।
जी जी जी।
तो बहुत मीठी भाषा है। और जहाँ तक ये है कि मुझे दिलचस्पी कैसे हुई इसमें, तो इसके कई कारण हैं। एक तो ये है कि हमारे पूर्वज जो हैं वो जब पहले तो हिंदुस्तान एक ही था, तो पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान के जिस एरिए में, जिस क्षेत्र में रहते थे वो सारी डोगरी बेल्ट थी तकरीबन, वो गांव भी।
हम्म हम्म।
फिर वहाँ से काफ़ी सारे उस गांव से लोग जो उठ के वो ज़िला गुरदासपुर में आए, हमारे गांव में, जहाँ पे जहाँ पे मेरा जन्म हुआ। तो एक तो वो बात हुई। दूसरा, मेरे माता श्री जो हैं श्रीमती सत्या देवी, वो मेरे यानी ननिहाल जो हैं वो जम्मू कश्मीर में हैं। मेरे माता जी जम्मू कश्मीर से हैं और मेरे पिताजी जो हैं वो पंजाब से हैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो मेरे लिए पंजाबी और डोगरी बिल्कुल बराबर की भाषाएं हैं दोनों।
हम्म, डोगरी की कि आप डोगरी से कैसे नाता रखते हैं, कैसे लिखते हैं, तो क्यों ना आप डोगरी में कुछ सुनाना चाहें हमारे दर्शकों को तो।
जी। जी। बिल्कुल, अपने एक डोगरी गीत के सथाई जो है उसकी मुखड़ा जो है वो पेश करता हूँ कि रखदी ऐ बक्खरी पछान भाखा डोगरी, रखदी ऐ बक्खरी पछान भाखा डोगरी, खंडा मिट्ठे डोगरें दा मान भाखा डोगरी, रखदी ऐ बक्खरी पछान भाखा डोगरी।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
इसी का एक छोटा सा बंद आप कहें तो जल्दी से सुना देता हूँ आपको।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
कि करदे न गल जदूं होइयै किट्ठे डोगरे, लगदे मखीरा साईं लोक मिट्ठे डोगरे। मखीर बोलते हैं शहद को।
जी जी।
लगदे मखीरा साईं लोक मिट्ठे डोगरे, ओ मुर्दे च भी पाई दिंदी जान भाखा डोगरी, रखदी ऐ बक्खरी पछान भाखा डोगरी, रखदी ऐ बक्खरी पछान भाखा डोगरी।
डोगरी।
क्या बात है, बहुत ही सुंदर। आपने चारों भाषाओं को में बहुत ही सुंदर लिखा भी और बहुत ही सुंदर से आप गा भी रहे हैं।
जी। मेहरबानी।
गुरदासपुरी जी, कहीं ना कहीं ऐसा देखा जाता है कि अगर हम भारत की बात करें तो भारत एक बहुभाषिक देश है और आज भी कहीं ना कहीं बहुत से ऐसे बहुत से क्षेत्रीय अनुसूचित भाषाएं हैं और जब हम बात साहित्यकार की करते हैं, जब एक रचनाकार की हम बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं वो अपने जो क्षेत्रीय भाषा में थोड़ा सा लिखने में कतराते हैं या फिर थोड़ा सा हिचकते हैं सृजन करने में या लिखने में, तो इसका क्या कारण मानते हैं आप?
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी। जी। बहुत प्यारा सवाल है आपका और सचमुच में होता ऐसे ही है। इसका मुख्य कारण क्या है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी शायर, कोई भी कवि उसी भाषा में लिखना चाहेगा जिसमें उसे लगता है कि मेरे को प्रचार प्रसार कुछ मिलेगा। क्योंकि आजकल शायरी, शायर के लिए तो शायरी भी उसका एक कारोबार है, तो वो कोशिश करता है मैं उस भाषा में लिखूं जिसमें मुझे प्रचार प्रसार मिले और मेरा नाम हो। लेकिन इसके पीछे सबसे बड़ा कारण जो कतराने वाली जो बा, बात कर रहे हैं आप, सही बात है कि लोग अपनी जो प्रादेशिक भाषाएं होती हैं उसमें लिखने से कतराते हैं। उसके पीछे कारण ये है कि अधिकतर लोगों को ये दिलचस्पी होती है कि मैं कुछ लिखूं तो वो कैसेट में आए, वो सीडी में आए, वो रिकॉर्ड में आए। तो ये जो कैसेट इंडस्ट्री है, जहाँ म्यूज़िक इंडस्ट्री जो है, संगीत का जो उद्योग है, वो ऐसे लोगों के हाथ में है जिनका संगीत के साथ दूर दूर से कोई ताल्लुक नहीं। जब उनका दूर दूर से कोई ताल्लुक नहीं तो वो क्या करते हैं कि जो बिल्कुल हल्की भाषा, हल्की बोली ऐसी होती है कि जिसे करीब करीब हम सामाजिक तौर पे कहें तो अपने घरों में भी कई बार हम वो गाने नहीं सुन सकते, एक परिवार में बैठ के भी गाने नहीं सुन सकते।
जी जी। जी।
तो वो उस तरह की हल्की चीज़ों को लेके उसका व्यवसायीकरण करते हैं, उसको मार्केट करते हैं कि ताकि वो हल्की चीज़ें बिकें और उनको कमाई हो। लेकिन ऐसा कुछ नहीं, ये इस चीज़ से डर के, जिसे कहते हैं ना प्रादेशिक भाषा में, सिर्फ वही कलाकार और कवि या शायर लिखना बंद करते हैं जिनके अंदर हिम्मत नहीं होती।
बिल्कुल।
मेरा मानना ये है कि ता क़यामत, अगर क़यामत भी कभी होगी तो तब तक भी अगर ज़िंदा रहेगा तो वो साहित्य ज़िंदा रहेगा। ये हल्की बोली में, हल्की भाषा में लिखी हुई कोई चीज़ भी ज़िंदा नहीं रहेगी। मैं आपको साबित कर सकता हूँ कि आपने भी देखा होगा, जब से आप जवान हुए हैं, जब से आपने संगीत सुनना शुरू किया है, कितने ऐसे गीत हैं जो नए गीत हैं वो आपको आज तक याद हों। मेरे ख्याल में आप एक गीत नहीं बता सकते। एक गीत की अब उम्र जो है वो एक महीना भर भी नहीं होती।
बिल्कुल।
जितनी देर मशहूरी दे के, ऐड दे के, टीवी पे दाएं बाएं कहीं ना कहीं प्राइवेट चैनलों पे गाने बजते हैं, वो तब तक लोगों के दिमाग में रहते हैं, उसके बाद ख़त्म। तो फिर ज़िंदा क्या रहता है? आखिर में ज़िंदा शायरी रहती है।
आखिर में ज़िंदा ज़िंदा जो है वो साहित्य रहता है। जो आपने अच्छी रचना की है वो कभी ख़त्म नहीं होती। हूँ तो मैं भी इसी समाज में, लेकिन मैं नहीं डरा इस चीज़ से, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मेरा कलाम, मेरी शायरी जो मैंने साहित्य रचा है, ज़िंदा वो रहेगा। ये तो दो दिन की बात है, इधर से हवा का बुला आया और वो वो गाने उड़ के वहाँ चले गए, दोबारा वो गाना कहीं नज़र भी नहीं आता। वो चाहे फ़िल्म में भी क्यों ना हो, फ़िल्म से बाहर भी गाना क्यों ना हो, प्राइवेट एल्बम में भी क्यों ना हो, वो गीत, वो शायरी, वो तुकबंदी कहीं नहीं ठहरती।
जी। बिल्कुल। जी, ऐसे कि रचनाकार थोड़ा-सा हिचकते हैं अपने क्षेत्रीय भाषा में लिखने में या कुछ सृजन करने में, लेकिन आपने तो पंजाबी में भी लिखा और साथ ही साथ उर्दू में भी लिखा और हिंदी और डोगरी में भी आप लिखते हैं।
जी जी बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
और साथ ही जब हम बात कवि की करते हैं तो ऐसा कहते हैं कि एक कवि जो देखता है, जो भोगता है या जो सहता है वही वो लिखता है।
जी बिल्कुल।
अगर हम ज़्यादातर मतलब कवियों की बात करें तो कहीं न कहीं वो कल्पनाओं पे भी लिखते हैं और हकीकत पे भी लिखते हैं।
बिल्कुल।
अगर आपकी बात करें तो आप ज़्यादा किस पे लिखना पसंद करते हैं, हकीकत पे या फिर कल्पनाओं पे?
बिल्कुल जी, सच ये है कि मेरा मानना है कि समाज के अंदर इतनी हकीकत भरी पड़ी है, इतनी सच्चाई भरी पड़ी है कि आपको कल्पना करने की तो ज़रूरत ही नहीं। जब आप अपने दाएं बाएं समाज में, परिवार में, चौगिर्दे में नज़र मारें तो सच इतना पड़ा हुआ है, हकीकत इतनी है कि आपको कल्पना में जाने की ज़रूरत नहीं। जो हकीकत के विषय हैं उसे उठाइए और उस पर लिखिए।
जी, और साथ ही ऐसा अगर भविष्य की बात करें तो ऐसा कुछ जो आपका आने वाला हो या ऐसी कोई इच्छा जो आप पूरा करना चाहें?
जी। जी बिल्कुल। भविष्य में हालांकि कहते हैं कि जो भविष्य की जो योजनाएं होती हैं उनको कभी भी सार्वजनिक नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी क्योंकि आपने सवाल किया है तो मेरा ये फ़र्ज़ है कि मैं आपको जवाब दूं। वो ये है कि आने वाले समय में मेरी कोशिश है कि अभी रिकॉर्डिंग चल रही है एक एल्बम रिलीज़ करने की, जिसमें अलग अलग फ्लेवर के, अलग अलग रंगों के जो हैं गीत हैं, उसमें गीत गज़ल हैं। और इसके अलावा जैसे आजकल यूट्यूब पे लोग काम करके अपना डालते हैं, वो भी कुछ दिमाग में है।
हुँ, हुँ। जी।
तो देखते हैं अभी वक्त क्या करवाता है मुझसे।
जी।
कोशिश करूंगा कि अपने श्रोताओं और दर्शकों की सोच पे पूरा उतर सकूं और अच्छी से अच्छी चीज़, अच्छी से अच्छे गीत और गज़लें, रचनाएं उनके सामने रख सकूं।
जी, और जब हम बात कविताओं की करते हैं तो ऐसा कहते हैं कि कम शब्दों में काफ़ी कुछ कवि कविता से बयाँ किया जा सकता है।
जी। जी।
कहते हैं कि हम प्रेम का इज़हार कर सकते हैं, कड़ा से कड़ा तंज भी कर सकते हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
तो अगर हम संघर्ष की बात करें तो आप जब सीख रहे थे तो कितना संघर्ष करना पड़ा आपको इसके लिए?
जी। देखिए, जहाँ तक संघर्ष की बात है, दुनिया में मेरे ख़्याल में एक लम्हा भी किसी भी इंसान का ऐसा नहीं निकलता जब उसे संघर्ष नहीं करना पड़ता। संघर्ष सबके जीवन में है। बहुत मेहनत की है हमने।
जैसे पुराने जो शायर होते हैं वो नए शायर को नहीं चाहते सामने आए, पुराने गायक भी नहीं चाहते कि वो सामने आए, तो इसलिए काफ़ी संघर्ष का सामना किया, अब भी कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे।
जी। जी, और साथ ही हमारे पास वक़्त की थोड़ी पाबंदी है, तो जाते-जाते आप हमारे दर्शकों को एक क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे?
जी।
कम शब्दों में।
जी, मैं तो ये कहूँगा कि वो कला का क्षेत्र हो या जीवन का कोई भी क्षेत्र आप चुनें, उसमें अभी क्योंकि आपने संघर्ष पे बात की थी तो उसी पे एक दो शेर आपको सुनाता हूँ कि कड़कती धूप में जमकर टहल सको तो चलो, कड़कती धूप में जमकर टहल सको तो चलो, खुशी खुशी से जो कांटों पे चल सको तो चलो, कड़कती धूप में।
जी। जी, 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 बिल्कुल। जी, क्या बात है! बहुत ही सुंदर। मतलब आप कम शब्दों में कहते हैं ना कि कभी कम शब्दों में काफ़ी कुछ बयाँ कर जाता है, 1 से 2 शब्द में या 3 तो इसी के साथ गुरदासपुरी जी बहुत-बहुत आपका धन्यवाद कि आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और हमारे इस कार्यक्रम को और भी ज़्यादा अच्छा बनाया।
बिल्कुल। जी।
बहुत-बहुत शुक्रिया आपका अपना कीमती समय देने के लिए।
जी, मैं दूरदर्शन का भी तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि ये सौभाग्य मुझे बख्शा, मैं अपने श्रोताओं और दर्शकों के रूबरू हो सकूँ और अपने हुनर का मुज़ाहरा उनके सामने कर सकूँ। मैं एक बार फिर दूरदर्शन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत मेहरबानी आप सबकी।
जी, तो इसी के साथ दर्शकों अब वक़्त हो चला है आपसे अलविदा लेने का और जैसा कि जाने से पहले आपसे हमारी यही गुज़ारिश रहती है कि आप हमें कोई ख़त भेजें जिससे हम ये जान सकें कि आपको आज का ही हमारा कार्यक्रम कैसा लगा और साथ ही आप अपना कोई सुझाव भी दे सकते हैं। तो दर्शकों फटाफट उठाए पेन कॉपी नोट करें हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना। साथ ही दर्शकों हमारा पिन कोड है 800001 और हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at the rate Gmail dot com.